सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल करने वालों पर 1986 एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत पांच साल तक की सजा और पांच लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। इसकी जानकारी देते हुए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की हरियाणा मॉनिटरिंग कमेटी के अध्यक्ष जस्टिस प्रीतम पाल ने स्पष्ट किया है कि किसी भी प्लास्टिक निर्माता या फिर दुकानदार के पास सिंगल यूज प्लास्टिक का मटेरियल या फिर सामान हुआ तो प्रशासन के संबंधित अधिकारी को सरेंडर कर सकता है। साथ ही साथ नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की हुई बैठक में अधिकारियों को ये क्या निर्देश दिए गए, इसी बारे में खास बातचीत हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने की है, देखिए।
नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने अधिकारियों की बैठक ली। इस बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा हुई, इस समय मेरे साथ है national green tribunal Haryana monitoring committee के अध्यक्ष जस्टिस प्रीतम पाल सिंह। इनसे जानते हैं कि अधिकारियों को उन्होंने क्या निर्देश दिए हैं।
इसमें अनिल जी, हमारे हरियाणा में कुल 22 डिस्ट्रिक्ट हैं और हमने इस जो एनवायरनमेंट प्लान्स बनाई हैं, हर एक के कोई इशू छूट ना जाए, हमने इसमें सारे इशू इंक्लूड किए वन बाय वन, जैसे solid waste management, water pollution management, air pollution management और इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट मैनेजमेंट और प्लास्टिक यूज़ मैनेजमेंट, इस तरह के ये C N D use management, तो ये 16 तरह के एक छोटे छोटे करके ये इन हमने एक इनको बड़े तरीके से सारे हरियाणा के स्टेट लेवल पर एक डिस्ट्रिक्ट एनवायरनमेंट प्लान्स बैठ के तैयार की हैं और सारे डिस्ट्रिक्ट्स की एक ताकि यूनिफॉर्मिटी बनी रहे। 22 के 22 डिस्ट्रिक्ट में हमने विजिट करके ये उनकी एनवायरनमेंट प्लान तैयार करवाई हैं। डिस्ट्रिक्ट जो हरियाणा की जो एनजीटी की मॉनिटरिंग कमेटी है उसमें सारे एक्सपर्ट मेंबर हमारे थे और इसका इतना अच्छा असर हुआ कि एक एक इशू को जब हम डिस्कस करते हैं, अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन, एग्जीक्यूशन कि उसके ऊपर ठीक से काम हो रहा है नहीं हो रहा, तो एक एक पॉइंट उसमें डिस्कस होता है। अब जैसे हम कल भिवानी और दादरी दो डिस्ट्रिक्ट कवर करके आए हैं, दोनों डिस्ट्रिक्ट की हमने एनवायरनमेंट प्लान चेक की हैं और उनसे देख ये सारा जानकारी ली है कि किस इशू पर आपने कितना काम किया है या कहीं रुकावट है तो क्यों रुकावट है, वो कितना गैप है, उसको कब तक पूरा करोगे। और स्पॉट पे जाके विजिट करके भी देखा कि जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है उसका किस तरह से ट्रीटमेंट चल रहा है। चारों तरफ उसकी चार दीवारियाँ बनी हुई हैं, पेड़ पौधे लगे हुए हैं, बीच में जो इनके ट्रीटमेंट प्लांट हैं वो बड़े अच्छे से काम करते नज़र आए। तो लेकिन साथ में हमने अब हरियाणा गवर्नमेंट ने भी नोटिफिकेशन की है और इसके ऊपर सेंट्रल एक्ट 1986 का जो हमारा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है जो सारे इंडिया में लागू होता है, उसके तहत जो भी स्टेट गवर्नमेंट नोटिफिकेशन इशू करती हैं, एक सिंगल यूज़ प्लास्टिक का कोई इस्तेमाल ना हो हरियाणा स्टेट में। आज हमारी पहली जुलाई से इसका शुभारंभ हमने कल भिवानी से किया। तो भिवानी में सारे डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर्स, कर्मचारी और वहाँ की सामाजिक संस्थाएं, वहाँ के सारे नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज और स्कूलों के, कॉलेज के स्टूडेंट्स, तो सिविल सोसाइटी के लोग बहुत संख्या में एकत्रित थे और सब ने बड़े जोशो खरोश के साथ इस अभियान को शुरू किया भिवानी से। और उसमें सबने शपथ ली है कि हम पहली जुलाई से इसको कोई बनाएगा नहीं, कोई रखेगा नहीं, सिंगल प्लास्टिक यूज़ कोई नहीं करेगा। जब यूज़ ही नहीं करेंगे तो ना कोई बेचेगा ना कोई बनाएगा। तो ये सबने प्रण लिया है वहाँ पर।
प्रीतम पाल सिंह जी, अगर कोई सिंगल यूज प्लास्टिक इस्तेमाल करता है और या मैन्युफैक्चरिंग करता है या उल्लंघन करता है नियमों का, उसको कितने साल तक की सज़ा हो सकती है और कितना जुर्माना लगाया जा सकता है?
आपका क्वेश्चन ठीक किया आपने कि लोगों को, आम जन जनता को इसका पता होना चाहिए कि अगर हम इसकी अवेयरनेस करने के बाद इतना एक शपथ और प्रण लेने के बाद भी इसके कहीं उल्लंघना होती है या कोई करता है या करवाता है, इसकी कोई मैन्युफैक्चरिंग करता है, इसका कोई पोजेशन अपने कब्ज़े में रखता है या इसको कोई ख़रीद के लेके चलता है और उसके पोजेशन से ये सिंगल प्लास्टिक यूज़ की चीज़ें मिलती हैं, जिसमें ये भी पता होना चाहिए कि सिंगल प्लास्टिक यूज़ है क्या।
कि जैसे हम प्लास्टिक से बनी थालियाँ, कटोरियाँ, चम्मच, बोतलें, डब्बे, इस तरह के जो चीज़ें हैं ये वैसे भी सेहत के लिए इंजूरियस टू हेल्थ, ये ऑलरेडी ये साइंटिफिकली प्रूव हो चुका है कि सेहत के लिए इनमें खाने की चीज़ें रखना ठीक नहीं है। लेकिन कानून कई बार लागू करने के लिए सज़ा का प्रावधान भी करना पड़ता है। और जो मेन हमारा एक्ट है 1986 का, जो सेंट्रल गवर्नमेंट एक्ट है, जिसमें पार्लियामेंट का एक्ट है ये, उसके तहत इसमें इनकी जो वायलेशन है उसके लिए एक पाँच लाख पाँच वर्ष तक की सज़ा हो सकती है और एक लाख से पाँच लाख तक इसका फ़ाइन जा सकता है। वो कैसे कि अगर वायलेशन हुई एक लाख रुपए मिनिमम उसके ऊपर फ़ाइन है, और फिर भी उसके बाद भी अगर कोई उल्लंघना होती है तो उस उल्लंघना के बाद पाँच हज़ार रुपये डेली अगर वो कंटिन्यू करता है ऑफेंस तो पाँच हज़ार रुपये तक वो बढ़ता चला जाएगा। तो ये इस तरह का प्रावधान हमारे 1986 के एक्ट में है और उसको कोर्ट ट्राई करके उसके ऊपर सज़ा कर देगी, उसकी एनवायरनमेंट कोर्ट्स बनी है। तो दूसरी जो हरियाणा गवर्नमेंट का मैंने नोटिफिकेशन देखा है उसमें यह कि पच्चीस हज़ार रुपये तक की पेनल्टी इम्पोज हो सकती है जो ये इसकी उल्लंघना करेगा नोटिफिकेशन की। तो पहली जुलाई से ये हमें इस बात का प्रचार प्रसार करना चाहिए कि हम कोई सिंगल प्लास्टिक यूज़ की कोई चीज़ें इस्तेमाल ना करें, ना करें, ना दूसरों को करने दें, इसका प्रचार प्रसार करें ताकि सारे ज़िलों में, सारे हरियाणा में ये सिंगल प्लास्टिक यूज़ हमारा बंद हो जाए और लोग इस, आप जितना गलियों में, सड़कों पर ये सॉलिड वेस्ट के अंदर कहीं गौवें खाती हैं, कहीं सीवरेज सिस्टम में फंस जाता है, इसके कितने नुकसान है। और सब ये पानी में और सब्जी में, रोटी में जिस पे रख के भी खाएंगे उसमें भी इसका मिक्सचर जाता है, ऐसा साइंटिफिकली ये प्रूव हो चुका है। तो इसके लिए बड़ा काम करने की ज़रूरत है।
प्रीतमपाल सिंह जी, जिनके पास पहले से स्टॉक उपलब्ध है और या जिन्होंने मैन्युफैक्चरिंग की है, तो इसके लिए भी कोई स्टेप लिया गया है?
इसमें यह है कि उसकी अपनी बोनाफाइडी शो करने के लिए कि मैंने कोई ऑफेंस नहीं किया, अगर किसी के पास सिंगल यूज प्लास्टिक की कोई चीज़ें हैं, कोई सामान है, कोई मटेरियल है, तो वो उसको सरेंडर करें। पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के जो रीजनल ऑफिसर्स हैं वहाँ जाके उनको बताए, जो कमिश्नर है म्यूनसिपल कमेटीज़ के और एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, जो कंसर्न्ड ऑफिसर हैं इससे रिलेटेड जिनको पावर्स दी गई हैं, इसमें नीचे तहसीलदार से लेकर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट तक हमारे इसमें 20-22 कैटेगरी के ऑफिसर हैं जो पेनल्टी इम्पोज कर सकते हैं इसके ऊपर, तो उनको जाके वो सरेंडर कर दें कि ये हमारे पास रखा था और ये हम सरेंडर कर रहे हैं, ताकि उसको एक साइंटिफिकली वो डिस्पोज ऑफ हो सके।
प्रीतमपाल सिंह जी, अगर कोई अधिकारी ही अपनी ड्यूटी में कोताही बरतता है तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती
उसके बारे में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने एक, एक बहुत डिटेल्ड आदेश दिया है कि अगर इसके ऊपर कोई अधिकारी नेग्लिजेंस करेगा या लापरवाही बरतेगा, अपनी ड्यूटी नहीं करेगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करके उसके जो एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट हैं उनको डायरेक्शन दी गई है चीफ सेक्रेटरी को कि वो इसके ऊपर कार्रवाई करें और एक्शन लें। जो इस तरह के ये तो एक बहुत बड़ा अपराध है अगर हम अपनी ड्यूटी को अंजाम ना दें ऑनेस्टली और पूरा डिलीजेंटली, तो उसके ऊपर हमारे सर्विस रूल्स भी एप्लीकेबल हैं, वो उनको पनिशमेंट दी जा सकती है।
है? ये थे मेरे साथ national green tribunal Haryana monitoring committee के अध्यक्ष जस्टिस प्रीतमपाल सिंह। इन्होंने बताया कि सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन कर दिया गया है। इसके साथ साथ इन्होंने अधिकारियों को भी निर्देश दिए हैं। अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।